तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही शानदार बिजनेस के बारे में, और ये बिजनेस हाल ही में हमको डीमर्ज होता हुआ देखने को मिला है और रिसेंटली मैंने भी इस कंपनी में बाइंग करी है। तो क्या ऐसी खास बातें हैं इस कंपनी में, वो आपके साथ साझा करूंगा। मैंने क्यों बाइंग करी है वो भी हम डिस्कस करेंगे, और आपको क्या यहाँ पर बाइंग करनी चाहिए या नहीं, और बाइंग करनी है तो क्या थॉट प्रोसेस होना चाहिए, वो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। एंटायर बिजनेस को हम यहाँ पर समझने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों हम बात कर रहे हैं piramal pharma लिमिटेड के बारे में। जी हाँ दोस्तों, देखिए पिरामल एंटरप्राइजेस लिमिटेड से फार्मा का बिजनेस अब अलग हो चुका है। जो इनका एनबीएफसी वाला बिजनेस था और ये जो फार्मा का बिजनेस है अब अलग-अलग हो चुका है। जो पहले यहाँ पर मर्ज थे अब डीमर्ज हो चुके हैं। अब इस कंपनी की बात करें तो काफ़ी ज़बरदस्त डाइवर्सिफाइड business model है, स्ट्रॉन्ग मार्केट पोजीशन है अक्रॉस सेगमेंट। सबसे पहला जो इसका सेगमेंट है वो है सीडीएमओ सेगमेंट, जहाँ पर देखिए टॉप थ्री में आते हैं इंडिया में और थर्टींथ लार्जेस्ट सीडीएमओ है ग्लोबली। इंटीग्रेटेड सोल्यूशन से प्रोवाइड करा रहे हैं, एंड टू एंड यहाँ पर सोल्यूशंस प्रोवाइड करा रहे हैं, वन स्टॉप सोल्यूशन प्रोवाइडर है फॉर दी ग्लोबल इनोवेटर्स। और यहाँ पर ड्रग डिस्कवरी से लेकर मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज तक यहाँ पर काफ़ी अच्छी यहाँ पर इनकी पकड़ है, गजब का कस्टमर बेस है इनका। तो यहाँ पर पहले सेगमेंट से इनका सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आता है, आई थिंक अराउंड सिक्सटी परसेंट के आसपास रेवेन्यू इनका सीडीएमओ सेगमेंट से आ रहा है। दूसरा है कॉम्प्लेक्स हॉस्पिटल जेनरिक्स, जहाँ पर ये बेसिकली फॉर्मुलेशन और ड्रग जो कॉम्प्लेक्स ड्रग्स हैं वो बना रहे हैं। और यहाँ पर भी आप देखेंगे तो fourth largest inhaled anaesthesia player है ग्लोबली। जी हाँ दोस्तों, जो इनके कुछ एनेस्थेटिक, अ, यहाँ पर इनहेल्ड एनेस्थेटिक्स यहाँ पर जो जेनरिक्स है, फॉर्मुलेशंस है, ये कंपनी प्रोवाइड करा रही है, जहाँ पर इनकी अच्छी पकड़ है और फोर्थ लार्जेस्ट है ये। थर्ड है इनका इंडिया कंज्यूमर हेल्थ केयर, यानी कि जो कंज्यूमर प्रोडक्ट्स हैं ये कंपनी बना रही है और इसके पास गजब के ब्रांड्स हैं। सेरेडॉन इनका ब्रांड है, ठीक है। विमेन कॉन्ट्रासेप्टिव जो है यहाँ पर ये प्रोडक्ट्स बना रहे हैं, वहाँ पर इनकी अच्छी पकड़ है। साथ ही साथ लिटिल्स, टेटमोसोल, काफ़ी सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिनकी सेल सौ, सौ करोड़ के आसपास है। तो मतलब गजब का इनका यहाँ पर, अ, प्रोडक्ट portfolio है और यहाँ पर भी it is amongst the leading player in India in the self care space और लगातार अपने डिस्ट्रीब्यूशन फुटप्रिंट को बढ़ाए जा रहे हैं। इधर भी आप देखेंगे तो नंबर इलेवंथ रैंक है in OTC segment in India, यानी कि जो ओवर द काउंटर ड्रग्स होती हैं। फोर्थ है इनका देखिए ऑप्थेमोलॉजी ब्रांडेड प्रोडक्ट, जहाँ पर इन्होंने हाल ही में जॉइंट वेंचर किया है एलर्जन के साथ और it is the market leader in the fastest growing ophthalmology category in India and they are the number one, uh, in the, uh, in this segment in India. Ophthalmology मतलब जो हिंदी में बोले तो जो नेत्र विज्ञान होता है, जो आई रिलेटेड यहाँ पर, uh, सेगमेंट है उसको ये केटर करें, जहाँ पर ये नंबर वन है और ये काफ़ी ज़बरदस्त इन्होंने हाल ही में जेवी किया है। तो यहाँ पर हमने बात कर ली इनके कौन से सेगमेंट्स है। अब इन सेगमेंट्स को हम यहाँ पर अगर समझते हैं एक एक करके तो देखिए सबसे ज़्यादा रेवेन्यू इनका सी डी एम ओ सेगमेंट से आ रहा है 59% से, उसके बाद कॉम्प्लेक्स हेल्थ जेनरिक से 30%, then consumer health care से 11%। अब यहाँ पर जो रेवेन्यू ग्रोथ रही है इनकी ओवरऑल कंसोलिडेटेड अगर हम बात करें तो देखिए 13% सी ए जी आर से एफ आई ट्वेल्व से एफ आई ट्वेंटी टू तक ये ग्रो करते हुए नजर आए, यानी कि पिछले 10 साल में 13% सी ए जी आर से कंसिस्टेंट बेसिस पे ये कंपनी ग्रो हो रही है। बहुत ही स्टेबल बिजनेस है और पिरामल ग्रुप की कंपनी है, तो आप समझ सकते हैं कि मैनेजमेंट बहुत अच्छा है यहाँ पर, तो मैनेजमेंट की जो क्रेडिबिलिटी है वो काफ़ी लाजवाब है। एबिटा जो इनका ग्रो हुआ है वो 24% सी ए जी आर से हुआ है 10 सालों में। मार्जिन्स अगर बात करें तो मार्जिन्स भी यहाँ पर लगातार एक्सपेंड हुआ है, लेकिन एफ वाई ट्वेंटी से मार्जिन्स हमको यहाँ पर गिरते हुए देखने को मिले बिकॉज कोविड आ गया था। कोविड की वजह से काफ़ी इश्यूज यहाँ पर फेस करते हुए देखने को मिले जितने भी सी डी एम ओ कंपनीज हैं उनको, तो उसका भी मार्जिन गिरते हुए नजर आए। और रीज़न क्या है, आगे क्या होगा उसको हम आगे वाले जो है सेगमेंट्स में कवर करेंगे। लेकिन एक बार हम यहाँ पर बिजनेस की बात करें तो सबसे पहले इस कंपनी के जो मर्जर एंड एक्विजिशंस रहते हैं वो काफ़ी ज़बरदस्त रहते हैं। एक गज़ब का ट्रैक रिकॉर्ड है। 2011 से देखिए लगातार ये जो है एक्विजिशन करते हुए आ रहे हैं। देखिए लगातार इन्होंने एक्विजिशन किए हैं और 2021 तक ये चालू है। अभी हाल ही में इन्होंने 33% स्टेक जो है यपन बायो में लिए हैं, जहाँ पर ये न्यू टेक्नोलॉजीज इन्होंने ऐड की है, जहाँ पर ये लार्ज मॉलिक्यूल्स में काम करने वाले हैं। स्मॉल मॉलिक्यूल्स में तो इनकी काफ़ी अच्छी पकड़ है, लेकिन अब लार्ज मॉलिक्यूल में भी ये एंट्री ले चुके हैं विद दिस जो है स्टेक। एंड साथ ही साथ अगर देखें तो इन्होंने 2020 में एक G N W labs O S D facility का यहाँ पर एक्विजिशन किया, ठीक है। वहाँ से करीब करीब ये रेवेन्यू एक्सपेक्ट कर रहे हैं thirty five to forty million over the next three to four years from this new facility. और ऐसे बहुत सारे हैं, मतलब लगातार ये जो है इनका ट्रैक रिकॉर्ड है, लगातार ये एक्विजिशंस करते रहते हैं और ऑर्गेनिक ग्रोथ के साथ साथ इनऑर्गेनिक ग्रोथ भी इनकी काफ़ी अच्छी हमको आती हुई देखने को मिलती है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें, देखिए सी डी एम ओ की जो ग्रोथ है एफ आई ट्वेल्व से लेकर एफ आई ट्वेंटी टू तक वो इलेवन परसेंट की रही है, तो काफ़ी अच्छी ग्रोथ आती हुई देखने को मिली है, जिसमें से जो सी एम ओ सेल्स है, ठीक है, कमर्शियल सी एम ओ सेल्स है वो 58% का यहाँ पर जो है सेल्स कंट्रीब्यूशन दे रहा है। और ये स्टिक इन नेचर है, मतलब कि यहाँ पर जो बड़े इनोवेटर्स हैं वो यहाँ पर स्टिक इन नेचर है, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी बड़ा एक जेस्टेशन पीरियड है, काफ़ी रेगुलेटरी कंप्लायंस यहाँ पर हर्डल्स हैं, जो कि यहाँ पर पिरामल की बात करें तो काफ़ी गजब का कंप्लायंस ट्रैक रिकॉर्ड है, तो कहीं पर नहीं जाते। तो ये स्टिकी नेचर है, ये बिजनेस यहाँ पर हमको आगे भी ग्रो करता हुआ देखने को मिलेगा। और मॉलिक्यूल्स की बात करें तो काफ़ी ज़बरदस्त मॉलिक्यूल पाइपलाइन है इनके पास, उसकी बात भी हम अभी करेंगे। अगर हम देखें तो आगे की ग्रोथ सीडीएमओ मार्केट में सेवन परसेंट सी ए जी आर से हमको एफ आई ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स तक आती हुई देखने को मिलेगी। स्मॉल मॉलिक्यूल की जो ग्रोथ है वो इलेवन परसेंट की है, तो इनकी यहाँ पर पाइपलाइन काफ़ी अच्छी है, तो आगे की ग्रोथ प्रोस्पेक्ट भी अच्छे नज़र आते हैं। और यहाँ पर अगर हम आ, देखें तो जो बाहर के ग्लोबल इनोवेटर्स हैं वो लगातार यहाँ पर जो है आउटसोर्स कर, कर रहे हैं अपने बिजनेस को। ये मैं आपके साथ पहले भी साझा कर चुका हूँ कि लगातार वो अपने बिजनेस को आउटसोर्स कर रहे हैं, चाहे फाइज़र हो, चाहे मर्क हो, या फिर दूसरी कोई बड़ी इनोवेटर्स जो ग्लोबल फार्मा जाइंट्स हैं, वो देखिए यहाँ पर जो end to end solutions provide कर रहे हैं, इंटीग्रेटेड जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उनको लगातार बिजनेस वो दे रहे हैं। तो यहाँ पर piramal pharma एक काफ़ी अच्छी कंपनी नज़र आती है। जैसे हमने बात करी इंटीग्रेटेड business model है, अक्रॉस द लाइफ साइकिल जो है मॉलिक्यूल के ये सर्विस ऑफरिंग्स प्रोवाइड करा रहे हैं। और यहाँ पर अगर आप देखें, थोड़ा सा इसको बड़ा करूँ तो आप देखिए पाइपलाइन में 120 मॉलिक्यूल्स हैं इनके, जो फेज़ वन, फेज़ टू और फेज़ थ्री में है। तो जैसे ये कमर्शियल होंगे, मॉलिक्यूल कमर्शलाइज होंगे, तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर ग्रोथ के पूरे पूरे चांसेस नज़र आ रहे हैं और इसीलिए यहाँ पर ग्रोथ प्रोस्पेक्ट अच्छे नज़र आ रहे हैं और ये कंपनी यहाँ पर अच्छी नज़र आती है ट्रैक रिकॉर्ड के हिसाब से भी और आगे ग्रोथ प्रोस्पेक्ट के हिसाब से भी। आप देखिए इनकी जो सी डी एम ओ पाइपलाइन है एफ वाई सेवनटीन से लेकर एफ वाई सेवनटीन से लेकर आप देख सकते हैं कि एफ वाई ट्वेंटी टू तक थ्री पॉइंट फोर टाइम्स यहाँ पर बढ़ चुकी है। मतलब लगातार इनकी पाइपलाइन में हमको कंसिस्टेंट बेसिस पे ग्रोथ देखने को मिल रही है और क्लाइंट कॉन्सेंट्रेशन भी नहीं है। ऐसा नहीं है कि ऐसा नहीं है कि जो ऊपर के तीन चार क्लाइंट है उन्हीं से रेवेन्यू आ रहा है सारा, नहीं दोस्तों। यहाँ पर देखिए टॉप फोर क्लाइंट से ओनली फाइव परसेंट सेल्स है, टॉप टेन से थर्टी नाइन परसेंट एंड करीब देखिए एक सौ पचहत्तर न्यू कस्टमर इन्होंने ऐड किए हैं सिंस एफ आई ट्वेंटी। उससे पहले के जो कस्टमर थे वो तो हैं ही, वन सेवेंटी फाइव न्यू कस्टमर्स और हैं। तो मतलब across multiple geographies, across locations यहाँ पर इनके कस्टमर्स हैं और पूरा आप कह सकते हैं कि ग्लोबली इनका व्यापार यहाँ पर फैला हुआ है। तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर एक ज़बरदस्त चीज़ है कि इनका जो जितने भी सेगमेंट है रेगुलेटेड मार्केट्स में काफ़ी यहाँ पर वो इनको केटर कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं कि अनरेगुलेटेड मार्केट में, रेगुलेटेड मार्केट में एंट्री लेना हर किसी के बस की बात नहीं है। तो यहाँ पर एक एंट्री बैरियर भी क्रिएट हो जाता है जो कि यहाँ पर एक कुशन देता है सस्टेन जो सस्टेनेबल ग्रोथ को। अगर हम और चीज़ देखें तो देखिए देखिए अभी four into large molecules Yapan bio के ऊपर हमने बात करी, अभी थर्टी थ्री परसेंट स्टेक हो चुके हैं इनके। तो यहाँ पर लार्ज मॉलिक्यूल्स में भी उतरने वाले हैं। एंड देखिए C D M O providing expertise in biologics and vaccine. तो यहाँ पर ये जो कंपनी है ये भी काफ़ी अच्छा यहाँ पर रिनाउंड नेम है एक, जिसको इन्होंने अभी हाल ही में जिसमें थर्टी थ्री परसेंट स्टेक लिए हैं और यहाँ से इनकी कैपेबिलिटीज़ और बढ़ती हुई नजर आएगी। अब इनका दूसरा सेगमेंट है कॉम्प्लेक्स हॉस्पिटल जेनरिक्स, जहाँ पर एक अच्छा इनका portfolio है। देखिए कॉन्सेंट्रेटेड मार्केट है with fewer competitors other than generic markets, better pricing environment, lower competitive intensity with less than four market participant per product as against oral generics at seven participant. तो यहाँ पर कॉम्पिटिशन काफ़ी कम है। Long term contract with customers and GPO, तो कस्टमर्स के साथ लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स हैं। यहाँ पर इनके पास जीपीओ है, मतलब कि यहाँ पर जो बेसिकली परचेजिंग ऑर्डर होते हैं, यहाँ पर ग्रुप परचेजिंग ऑर्डर इसको बोलते हैं, जो कि बेसिकली जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स हैं उनको यहाँ पर एक बेनिफिट्स प्रोवाइड कराते हैं ताकि वो जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उनके साथ बेनिफिट को यहाँ पर आप कह सकते हैं कि उनके साथ मोल भाव कर सके ताकि उनके प्राइसेस यहाँ पर कम हो जाए। तो ये भी इनके पास एक बेसिकली यहाँ पर बेनिफिट है। लार्ज मार्केट है with high entry barriers and attractive market dynamics, जैसे हमने अभी बात करी। एंड यहाँ पर अगर हम देखें तो सी एस जी की जो सेल्स है, कॉम्प्लेक्स हेल्थ जेनरिक का जो सेल्स है seventeen percent C A G R से पिछले दस सालों में हमको ग्रो करती हुई देखने को मिली और अच्छा खासा इनका यहाँ पर जो है मार्केट में लीडरशिप है, पोजीशन बनाई हुई है, मार्केट में एक जो है यहाँ पर पकड़ है। 54% इनहेल देखिए इनहेल इनहेलेशन एनेस्थीसिया से, जहाँ पर इनके काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स वेल रिनाउंड है। फ्लोरिन बेस्ड प्रोडक्ट है इनके कई सारे, मुझे नाम अभी याद नहीं है, लेकिन वहाँ पर इनकी अच्छी पकड़ है। और भी सारे प्रोडक्ट्स में अच्छा सा अच्छी तरीके से देखिए डाइवर्सिफाइड है। तो यहाँ पर इंजेक्टेबल्स में भी हैं, एनेस्थीसिया में भी हैं, और भी देखिए पेन मैनेजमेंट में भी हैं। तो ग्लैंड फार्मा भी इसका एक कॉम्पिटिटर है, तो ग्लैंड फार्मा से भी कम्पीट कर रहे हैं, डिवीज से भी कम्पीट कर रहे हैं, syngene से भी कम्पीट कर रहे हैं और पीयर कंपैरिजन भी हम करने वाले हैं अभी, तो बने रहिए वीडियो के साथ। और देखिए 75% रेवेन्यू इनका रेगुलेटेड मार्केट से आ रहा है, जो कि एक बहुत बड़ा पॉजिटिव और यही एक बड़ा एंट्री बैरियर क्रिएट करता है कि रेगुलेटेड मार्केट्स में ये अपने प्रोडक्ट सप्लाई कर रहे हैं। अनरेगुलेटेड मार्केट्स में काफ़ी चीज़ें हो सकती है ऊपर नीचे, लेकिन रेगुलेटेड मार्केट में एक बार एंट्री ले ली, अगर आपकी जो फैसिलिटीज़ है वो एफ डी अप्रूव्ड हो चुकी है, अगर आप कंप्लायंस ट्रैक रिकॉर्ड आपका काफ़ी अच्छा है, तो वो एक बड़ा एंट्री बैरियर यहाँ पर क्रिएट करता है। और देखिए काफ़ी सारे प्रोडक्ट इनके अभी पाइपलाइन में है सी एच जी में, मतलब including forty S K Us at various stages of development and approval. तो स्ट्रॉन्ग पाइपलाइन है न्यू प्रोडक्ट्स की कॉम्प्लेक्स हेल्थ जेनरिक्स में भी, तो ये भी एक बड़ा पॉजिटिव है। तो मतलब गजब की इनकी प्रोडक्ट पाइपलाइन है ओवरऑल अगर हम बात करें तो। और इंडस्ट्री साइज जो है इंजेक्टेबल्स का वो काफ़ी बड़ा है। तो यहाँ पर ग्लैंड फार्मा भी एक अच्छी कंपनी है, तो अगर ग्लैंड फार्मा में आप निवेश नहीं करना चाहते तो इसके थ्रू भी आप प्ले कर सकते हैं। अब देखिए ये जो प्रोडक्ट है इनके सेवोफ्लोरिन और डेस्फ्लोरिन और एक और प्रोडक्ट है, तो ये जो है यहाँ पर Market leader है इनके ये वाले प्रोडक्ट जहाँ पर मार्केट में अच्छी पकड़ है। इंडिया कंज्यूमर हेल्थ केयर की बात करें जो इनका थर्ड सेगमेंट है, जहाँ पर गजब के इनके पास प्रोडक्ट हैं। अब अगर मैं बात करें तो किन किन देखिए एनाल्जेसिक्स, स्किन केयर, वाइटामिन्स, ये देखिए कैलामाइन, लैक्टोकैलामाइन, आईपिल, लिटिल, सेरेडॉन, सुप्राडिन, ऐसे प्रोडक्ट हैं जिन जिनका आपने ज़रूर एडवर्टीज़मेंट देखा होगा टीवी पे, ज़रूर आपने प्रोडक्ट्स यूज़ किए होंगे। तो एक ब्रांडिंग इसकी कंपनी की काफ़ी अच्छी है, एडवर्टीज़मेंट काफ़ी अच्छी तरीके से करती है। तो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क जो है इनका काफ़ी ज़बरदस्त है, इसकी वजह से इनके प्रोडक्ट की रीच काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर कई सारे इनके प्रोडक्ट ऐसे हैं जहाँ पर हंड्रेड करोड़ की सेल्स कर रहे हैं। आई थिंक लिटिल और ये जो है आईपिल और सेरेडॉन, ये ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जहाँ पर पचास से सौ करोड़ तक की सेल्स ये कर रहे हैं। और देखिए टू लाख प्लस आउटलेट्स हैं इनके, मतलब डायरेक्ट रीच है, तो ये एक ज़बरदस्त एडवांटेज है। और यहाँ पर जो ग्रोथ आ रही है एटीन परसेंट सी जी आर से ये ग्रोथ हमको आती हुई देखने को मिल रही है और डोमिनेट कर रही हैं ये स्किन केयर को, एनाल्जेसिक्स को, वी एम एन को, आई सी एच वर्टिकल में। तो ये सारी चीज़ें हैं। और अगर आप देखें तो प्रोडक्ट देखिए सेरेडॉन, क्विक कूल, डिजीप्लेक्स, पॉलीक्रॉल, ठीक है, डाइजेस्टिव्स में आई रेंज जो वीमेन हेल्थ केयर जो कॉन्ट्रासेप्टिव जो पिल्स होती है उसमें ये Market leader है, टेटमोसोल, ठीक है, बेनाडेन, स्किन केयर में सारे में मतलब इन्होंने मार्केट पूरा कैप्चर किया हुआ है, सुप्राडिन, ठीक है, तो ये सारे लिटिल्स, किड्स वेलनेस में भी देखिए कि लिटिल किड्स वेलनेस में ये किड्स के प्रोडक्ट्स जो हैं, टॉयज़ वगैरह, मेडिसिन, जो है गारमेंट्स वगैरह, उसमें भी ये उतर रहे हैं। तो मतलब काफ़ी अपने आप को लगातार देखिए जो इनका कैपिटल जो ये डिप्लॉय करते रहते हैं अपने बिजनेस में वो काफ़ी अच्छा है। तो आर ओ सी यहाँ पर मुझे लगता है यहाँ पर थोड़ा अभी कमज़ोर होगा क्योंकि लगातार यहाँ पर निवेश करते रहते हैं, लेकिन जैसे ही स्टेबल बिजनेस हो जाएगा तो आर ओ सी यहाँ पर इंप्रूव होता हुआ नज़र आएगा, क्योंकि अभी लगातार ये इन्वेस्टमेंट फेज में ही रहते हैं, लगातार अपने कैपिटल को ये एलोकेट करते रहते हैं। तो capital allocation point of view से काफ़ी अच्छी कंपनी नज़र आती है। अब यहाँ पर आप देखें और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें अगर हम देखें तो देखिए ऑप्थेल्मोलॉजी की बात करते हैं जो इनका चौथा सेगमेंट है। तो यहाँ पर ये लीडरशिप पोजीशन है इनकी डोमेस्टिक ऑप्थल मार्केट में, जो आई रिलेटेड यहाँ पर डिजीज़ होती हैं उसको केटर करने के लिए बेसिकली यहाँ पर ही मार्केट लीडर है। तो यहाँ पर भी एक सस्टेनेबल ग्रोथ आ सकती है आगे, इसका मार्केट पोटेंशियल भी काफ़ी अच्छा नज़र आता है। Combigen contribute forty percent of the revenue, जो कि एक इंपॉर्टेंट इनका जो है प्रोडक्ट है। तो ये है। और बाकी अगर हम बात करें तो इनका track record, compliance track record काफ़ी लाजवाब है। देखिए स्ट्रॉन्ग कंप्लायंस ट्रैक रिकॉर्ड, जो कि अगेन एक और एडवांटेज है इनके। देखिए एक भी U S F D audits में यहाँ पर कोई भी ऑब्जर्वेशन हमको आती हुई देखने को नहीं मिलती है, तो ये भी एक बहुत बड़ा पॉजिटिव हमको देखने को मिलता है। और मैनेजमेंट, जैसा मैंने बोला, मैनेजमेंट तो बहुत ही लाजवाब है। अब यहाँ पर पीयर कंपैरिजन की बात करें तो देखिए पिरामल का कंपेयर जो है पीयर यहाँ पर डिवीज़ है, syngene है, सुवेन फार्मा है जो मेजर कॉम्पिटिटर है। और उसके हिसाब से देखें तो यहाँ पर रेवेन्यू देखिए पैंतालीस हज़ार करोड़ का रेवेन्यू है। और यहाँ पर अगर मैं ईवी टू सेल्स की बात करूँ, यानी कि एंटरप्राइज वैल्यू टू सेल्स की बात करूँ, तो यहाँ पर अभी काफ़ी अच्छा नज़र आता है, कंपेरेटिवली इनके मुकाबले काफ़ी सस्ता नज़र आता है। ईवी टू इबिटा इसका 18 टाइम्स है, बाकी का देखिए सुवेन का 14 है, डिवीज़ का 25 है, syngene का 23 है। सुवेन सस्ता नज़र आता है, लेकिन सुवेन के पास इतनी कैपेबिलिटीज़ नहीं है, इतना इंटीग्रेटेड मॉडल नहीं है जितना पिरामल के पास है। तो मेरे हिसाब से पिरामल यहाँ पर काफ़ी अट्रैक्टिवली वैल्यूड है as compare to its peer. Pharma injectable में ग्लैंड फार्मा की बात करें तो ईवी टू इबिटा उससे सस्ता नज़र आता है, तो ग्लैंड फार्मा अच्छी कंपनी, लेकिन पिरामल यहाँ पर अट्रैक्टिवली वैल्यूड है इंजेक्टेबल में। कंज्यूमर बिजनेस की बात करें तो यहाँ पर देखिए G S K, P N G health and Abbott से भी यहाँ पर सस्ता नज़र आता है और सेल्स भी यहाँ पर काफ़ी अच्छी कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें पिरामल को काफ़ी अच्छा बनाती है और इसीलिए मैंने यहाँ पर दोस्तों बाइंग करी। अब यहाँ पर मैनेजमेंट ने हाल ही की कॉन कॉल में जो पी एल की कॉन कॉल हुई थी उसमें फार्मा के बारे में बात करी थी, क्यों यहाँ पर आगे ग्रोथ आती हुई नजर आएगी। तो उनका कहना था कि जो फार्मा बिजनेस है नाइन परसेंट से यहाँ पर ग्रो हुआ है, ठीक है। सी डी एम ओ बिजनेस ने एट परसेंट ग्रोथ यहाँ पर दिखाई है year on year, because execution related challenges ये फेस कर रहे हैं अभी। ऑर्डर डिलीवरी शेड्यूल जो है यहाँ पर उस पर इश्यूज इनको फेस हो रहे हैं, जो कस्टमर्स हैं उनकी तरफ से इश्यूज फेस हो रहे हैं, बिकॉज अभी सप्लाई चेन इश्यूज हो रहे हैं, इसकी वजह से C D M O segment इनका ग्रो नहीं कर रहा है। लेकिन आने वाले समय में C D M O segment की ग्रोथ यहाँ पर काफ़ी अच्छी रहने वाली है। उसके पीछे रीज़न ये है कि इन्होंने बोला है कि काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पर आर एफ पी जो इंक्वायरीज़ हैं ये इन पे इनके पास आ रही है और साथ ही साथ जो पाइपलाइन है वो काफ़ी लाजवाब है और जैसे ये सारे इश्यूज़ क्लियर हो जाएंगे यहाँ पर वापस से ग्रोथ आनी शुरू होगी।
और जो सेकंड हाफ रहता है बेसिकली वो काफ़ी अच्छा रहता है, यानी कि क्यू थ्री और क्यू फोर यहाँ पर अच्छा रहता है फार्मा बिजनेस के लिए। तो piramal pharma के लिए क्यू थ्री क्यू फोर अच्छा रह सकता है। क्यू टू के नंबर आने वाले हैं आई थिंक एट्थ नवंबर को piramal pharma के, तो उस पर भी नज़र रहेगी। तो इनका कहना है कि जो seventy percent of the profit है वो सेकेंड हाफ में हमको आता हुआ देखने को मिलता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। एंड आगे अगर बात करें तो यहाँ पर पाइपलाइन की बात इन्होंने करी है। मैनेजमेंट ने अभी हाल ही में एक इंटरव्यू दिया, इसमें क्या कहा है कि एफ आई ट्वेंटी फाइव में टेन थाउजेंड करोड़ का ये रेवेन्यू टच करते हुए देखने को मिलेंगे। करीब twenty five to twenty eight percent margin ये टच करते हुए देखने को मिलेंगे और C D M O project pipeline काफ़ी ज़बरदस्त है। तो मैनेजमेंट का इंटरव्यू भी आप जाके देख सकते हैं, यूट्यूब पे आपको मिल जाएगा। अजय पिरामल, नंदिनी पिरामल जी का इंटरव्यू देखिएगा, काफ़ी प्रॉमिसिंग है। और आगे केपेक्स की बात करें तो बारह सौ करोड़ का केपेक्स हमको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो केपेक्स भी आने वाला है अगले दो सालों में, काफ़ी अच्छा, जहाँ पर न्यू कैपेसिटीज़ लगाते हुए देखने को मिलेंगे, जहाँ पर डोमेस्टिक एक्सपेंशन भी है और इंटरनेशनल एक्सपेंशन भी है। साथ ही में देखिए, ऐसा नहीं है कि इनकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी सिर्फ इंडिया में है, नहीं, यहाँ पर नॉर्थ अमेरिका में भी है, इनकी यूके में भी है, इनकी और जगह भी है। तो डाइवर्सिफाइड आप कह सकते हैं कि इनकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है। तो एक ये कॉन्सेंट्रेशन रिस्क भी नहीं है कि एक ही जगह मैन्युफैक्चरिंग जो है फैसिलिटी है। तो चाइना प्लस वन का एक बहुत बड़ा बेनिफिशियरी यहाँ पर piramal pharma हो सकता है। तो इसको दोस्तों मैंने यहाँ पर बाय किया है। जब यहाँ पर लिस्टिंग हुई उसके जब थोड़ा मेरा जो इसका बाइंग प्राइस है करीब करीब वन सिक्सटी फाइव के आसपास है अप्रॉक्स, तो मैंने बहुत कम अभी बाय किया, टू परसेंट के आसपास जो है मेरे यहाँ पर बाइंग है। और यहाँ पर दोस्तों मैं और बाय करूँगा अभी, क्योंकि देखिए piramal pharma काफ़ी ज़्यादा अभी मार्केट में इसके बारे में चर्चा है, काफ़ी ज़्यादा नॉइस है, तो हो सकता है ये और करेक्ट हो जाए, ऐसा नहीं कि यहाँ से ऊपर ही जाएगा। लेकिन मैंने बाय कर लिया क्योंकि मुझे यहाँ पर अट्रैक्टिव वैल्यूएशन लग रहा है। इसके ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ का इसका मार्केट कैप है, eighteen times E V to EBITDA पे ये ट्रेड कर रहा है। अगर मैं पीयर्स के कंपैरिजन में बात करूँ तो यहाँ पर market cap to sales three time है, लेकिन अगर डिवीज़ की बात करें या syngene की बात करें तो उनकी मार्केट कैप टू सेल्स काफ़ी ज़्यादा नज़र आती है। और यहाँ पर ग्रुप भी काफ़ी अच्छा है, आगे के प्रोजेक्ट पाइपलाइन भी काफ़ी अच्छे हैं, तो इसलिए आप बाय करना चाहते हैं तो थोड़ी बहुत क्वांटिटी बाय कीजिएगा और ये मान के चलिएगा ये स्टॉक यहाँ से भी बीस परसेंट और करेक्ट हो सकता है, तो आपको यहाँ पर कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर लॉन्ग टर्म का आपका विजन है तो मुझे लगता है कि सस्टेनेबल ग्रोथ यहाँ पर नजर आएगी, क्योंकि डाइवर्सिफाइड business model है। सी डी एम ओ तो काफ़ी एक हाई ग्रोथ बिजनेस है जहाँ पर ऑपरेटिंग लीवरेज मिलता हुआ नजर आएगा। कॉम्प्लेक्स हेल्थ जेनरिक एक सस्टेनेबल कैश फ्लो बिजनेस है और कंज्यूमर हेल्थ केयर जो, जो बिजनेस है इनका, जहाँ पर हेल्थ केयर प्रोडक्ट्स ये कंपनी बना रही है, तो अगर वो कुछ एक प्रोडक्ट्स इनके काफ़ी अच्छे चल गए तो यहाँ पर ये मल्टी मिलियन जो है रेवेन्यू वाले प्रोडक्ट वो साबित हो सकते हैं, जहाँ पर गजब का कैश फ्लो जनरेट हो सकता है। तो काफ़ी सारी ऑप्शनैलिटीज़ हैं इस बिजनेस में, ऑप्थेल्मोलॉजी भी है चौथा सेगमेंट, तो इसलिए मुझे अच्छा नज़र आता है, इसलिए मैंने इसको बाय भी किया। तो अब मेरे पास देखिए डिवीज़ भी है, syngene भी है, पिरामल भी है, तो मैं यहाँ पर कंफ्यूज हो रहा हूँ कि यार किसको बेचा जाए। तो ये मैं बेचूँ नहीं बेचूँ ये तो खैर मैं बाद में डिसीजन लूँगा, अभी मैंने कुछ सोचा नहीं है। लेकिन मेरे पास तीनों बिजनेस हैं और तीनों बिजनेस काफ़ी अच्छे हैं, तो आप अपने हिसाब से अपना डिसीजन, अपनी रिस्क एपेटाइट, अपनी जो है होराइजन अपने अनुसार उस हिसाब से ले सकते हैं, हर चीज़ को जो है फैक्टर इन करके। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। स्टिल अगर कुछ चीज़ मैंने मिस किया तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं, ज़रूर रिप्लाई करूँगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन टेक केयर। और अगर आपने कल के वीडियोस नहीं देखे हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोस कल भी अपडेट, जो है अपलोड हुए हैं, जाके ज़रूर देख लीजिएगा। तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, एफर्ट को ज़रूर अप्रिशिएट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन टेक केयर।